अस्सलाम वालेकुम। हमारा आज का टॉपिक है hashing. Hashing Technique use होती है सर्चिंग पर्पस के लिए। Before starting hashing, let's have a quick recap of searching techniques which we have already studied. हमने दो सर्चिंग टेक्निक्स पढ़ी हैं, एक लीनियर सर्च और एक बाइनरी सर्च। लीनियर सर्च के अंदर आइटम्स अरेंज होते हैं एक एरे के अंदर और हम स्टार्ट करते हैं लेफ़्ट हैंड साइड से, मतलब बिगिनिंग ऑफ एरे से ले और स्टार्ट करते हैं और चलते जाते हैं एंड ऑफ एरे की तरफ, और हम अपने आइटम को मैच करते जाते हैं तमाम आइटम से, ठीक है। और इस तरीके से हम लीनियर सर्च करते हैं और इसका रनिंग टाइम कम्प्लेक्सिटी क्या है, ऑर्डर ऑफ एन, ठीक है। फिर दूसरी सर्चिंग टेक्निक जो हम पढ़ते हैं, हमने पढ़ी है, वो बाइनरी सर्च है। बाइनरी सर्च के अंदर भी आइटम्स एरे में अरेंज होते हैं, लेकिन जो फ़र्क है लीनियर सर्च के से बाइनरी सर्च का वो ये कि लीनियर सर्च में ज़रूरी नहीं है कि आपके जो आइटम्स हैं वो सॉर्टेड हों, जबकि बाइनरी सर्च के लिए ज़रूरी है कि आपके जो आइटम्स हैं, जो एलिमेंट्स हैं वो सॉर्टेड हों, ठीक है। तो बाइनरी सर्च में हम कैसे सर्चिंग करते हैं कि बाइनरी सर्च में हम मिडल एलिमेंट से सर्च करते हैं, कंपेयर करते हैं अपने जो डिज़ायर्ड एलिमेंट है उसको, और अगर वो उससे बड़ा होता है तो हम left part of the array में उसको ढूंढते हैं, और अगर वो छोटा हो तो हम राइट, सॉरी, बड़ा हो तो राइट पार्ट में ढूंढते हैं, और जो छोटा हो तो उसको हम लेफ्ट पार्ट में ढूंढते हैं। इस तरह करते हुए हम उसको सर्चिंग करते हैं और जैसे ही हमें एलिमेंट मिल जाता है हम वहाँ रुक जाते हैं। और जो रनिंग टाइम है बाइनरी सर्च का वो big O of log of N है। Big O of log of N है, और ये लॉग ऑफ एन जो है ये बेहतर है as compare to linear search के ऑर्डर ऑफ एन से। लेकिन जो हम चाहते हैं कि हमारा जो सर्चिंग मेथड है वो कोई ऐसा हो कि वो कांस्टेंट टाइम ले, ठीक है। तो बिग ओ एन से आ गया लॉग एन पे। अब हम चाहते हैं कि हमारा जो डिज़ायर्ड है वो ये है कि हम बिग ऑफ वन हो, ठीक है। अगर वन नहीं भी है तो कोई कांस्टेंट टाइम होना चाहिए। इस आइडिया की बेस पर आती है हैशिंग, ठीक है। अब Hashing Technique क्या करती है, let's start with hashing. इसके अंदर हैशिंग के अंदर आपके पास कुछ एलिमेंट्स होते हैं जो आपने अपनी पास स्टोर करने हैं, ठीक है। उनको हम कीज़ कहते हैं। और हमारे पास एक एरे स्पेस होती है जिसके अंदर हमने वो आ, वो जो आइटम्स हैं वो सेव करने। Hashing Technique कहती है कि अगर आपके पास गिवन लिस्ट ऑफ एलिमेंट्स है और आपके पास एरे स्पेस भी है तो हम क्या करते हैं कि एलिमेंट को उनके इंडेक्सेस पे सेव करते हैं। आ, कैसे, अगर जैसे कि एट है तो एट को हम सेव कर देंगे एट के अंदर, ठीक है।
थ्री है तो थ्री को हम क्या करेंगे, थ्री इंडेक्स के ऊपर सेव कर देंगे। थर्टीन है तो थर्टीन को हम थर्टीन इंडेक्स पे सेव कर देंगे। सिक्स को हम सिक्स इंडेक्स पे सेव कर देंगे, फोर को फोर पे, टेन को हम टेन पे, ठीक है। इस तरीके से हम अपने जो एलिमेंट्स हैं उनको सेव करते हैं। इस तरीके से क्या होगा कि अगर आपको सर्च करना है, लेट सपोज आपने थर्टीन सर्च करना है, तो आप डायरेक्टली अगर आपने जो एलिमेंट है वो आपने जो सर्च करना है वो थर्टीन है, तो आप क्या करेंगे, आप डायरेक्टली एरे के जो थर्टीन इंडेक्स पे जाएंगे और आपको एलिमेंट मिल जाएगा अपना, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपका जो टाइम है वो हो जाएगा बिग ओ ऑफ वन, मतलब आपको एक ही कंपैरिजन की ज़रूरत पड़ेगी और आपको आपका एलिमेंट मिल जाएगा, ठीक है। Hashing आपको अच्छी लग रही है, Hashing आसान है, Hashing के अंदर आपका टाइम कम है। लेकिन अगर आपके पास फिफ्टी आ जाता है, फिफ्टी एलिमेंट आपने डालना है, तो आप क्या करेंगे, आपके एरे, सबसे पहले एरे को आप डायनेमिकली चेंज नहीं कर सकते, लेकिन अगर आपके पास हो इतनी स्पेस है तो आप जाएंगे फिफ्टी इंडेक्स के ऊपर सेव कर देंगे, ठीक है। अगेन आपकी कंपैरिजन का टाइम तो वन रहेगा कि आपको फिफ्टी फिफ्टी पे मिल जाएगा, लेकिन आपकी स्पेस बहुत ज़ाया हो रही है। इधर देखिए कि बहुत सारी स्पेस बीच में है जो खाली है, ठीक है। आपको कुछ एलिमेंट्स को सेव करने के लिए, फॉर एग्जांपल ये कितने सेवन एलिमेंट्स को सेव करने के लिए आपको फिफ्टी तक इंडेक्सेस चाहिए। आपका कंपैरिजन टाइम तो कम हो गया, लेकिन आपकी स्पेस भी ज़्यादा इस्तेमाल हो रही है और उसको स्टोर करने के लिए आपका जो टाइम है वो भी ज़्यादा लग रहा है, ठीक है। To improve this basic hashing technique we adopt a mathematical model for hashing based on functions, ठीक है। Let let's see, okay, ये है आपकी Hashing के लिए जो हमने मैथमेटिकल फंक्शन uh, के थ्रू करेंगे, ठीक है। ये ये आपके कीज़ हैं जो आपने डालने हैं, जो आपके एलिमेंट्स होते हैं जो आपने स्टोर करने हैं उनको हम इसको हम की स्पेस कहेंगे, ठीक है। ये हमारी कीज़ हो गई और जिसमें हम स्टोर करेंगे वो हो गया हमारा हैश टेबल, ठीक है। और हमारा जो फंक्शन हम यहाँ पे करेंगे इस्तेमाल वो है h of x is equal to x, ठीक है। एच ऑफ एक्स हमारा फंक्शन है और हम एच ऑफ एक्स की वैल्यू जो है वो एक्स ही है। फॉर एग्जाम्पल एट है तो h of eight will be eight, ठीक है। एट आपके आ गया एट इंडेक्स के ऊपर, ये आपका आ गया एट, ठीक है। फिर आ गया three, three h of three will be three, तो थ्री इधर आ गया, ठीक है। फिर अगेन थर्टीन, थर्टीन, थर्टीन पे चला गया। फिर आ गया आपका सिक्स, सिक्स, सिक्स पे आ गया, ठीक है। एच ऑफ थर्टीन, थर्टीन हो जाएगा, एच ऑफ सिक्स, सिक्स हो जाएगा, फोर, फोर हो जाएगा, ठीक है, और टेन हो जाएगा आपका टेन, ठीक है, ये हो गया सारा। लेकिन इसमें वही प्रॉब्लम है कि आप जब अगर 50 ऐड करेंगे तो आप कहाँ जाएंगे, 50 को किधर ले जाएंगे, ठीक है। यहाँ आ गया। अगर हम फंक्शन की प्रॉपर्टीज़ देखें तो दो टाइप के फंक्शंस होते हैं, एक वन टू वन, एक मैनी टू मैनी। ये कार्डिनैलिटी फंक्शन जो होती है फंक्शन की वो फॉलो करते हैं, यही वाली कार्डिनैलिटी की वन टू वन और one many to one, one to many, ठीक है। वन टू वन हो गया। अगर हम ये करते हैं h of x is equal to x, के मतलब एक फंक्शन के अगेंस्ट एक ही वैल्यू, सही। दूसरा होता है मैनी टू वन कि आपकी एक वैल्यू के अगेंस्ट कई वैल्यूज हैं। हम, हम जो फंक्शन यूज़ करते हैं, हम यूज़ करते हैं h of x is equal to x mod size of table, ठीक है, size of hash table. For example अगर हमारे पास टेन साइज है तो हमारे एक्स मॉड टेन आएगा, ठीक है। तो हम जो फंक्शन ये यूज़ कर रहे थे ये हमारा वन टू वन था, हम जो नेक्स्ट फंक्शन यूज़ करेंगे वो मैनी टू वन होगा, ठीक है, मतलब एक वैल्यू के अगेंस्ट कई वैल्यूज जनरेट होंगी। तो एच ऑफ एक्स हमारा क्या हो जाएगा, x mod size of the table, ठीक है, ये साइज ऑफ the table है। हम जो नेक्स्ट एग्जाम्पल में साइज लेंगे वो टेन है, तो इसलिए मैंने यहाँ टेन लिखा है, ठीक है। अब लेट्स सी द एग्जाम्पल, ये आ गया। अब हमारा क्या फंक्शन है, एक्स मॉड टेन, ठीक है, हमारी लेंथ क्या है टेन, तो हमने यहाँ टेन लिखा है, साइज ऑफ द टेबल। अब eight, h of eight will be, h of eight will be eight mod ten, ठीक है, तो एट मॉड टेन क्या हो गया, एट, तो आपकी जो वैल्यू आ जाएगी एट इधर, ठीक है। फिर थ्री, अगेन थ्री मॉड टेन क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, तो वैल्यू कहाँ जाएगी, थ्री पे, ठीक है। थर्टीन, थर्टीन मॉड टेन क्या आएगा, थ्री, यहाँ पे तो पहले से वैल्यू है। यहाँ पर क्या प्रॉब्लम आएगा कि पहले से अगर वैल्यू है, आपका फंक्शन तो ठीक हो गया, लेकिन पहले से वैल्यू है तो कोलिजन आ रहा है, ठीक है। तो कोलिजन को अवॉइड करने की जो टेक्निक्स हम इस्तेमाल करते हैं हम उनकी तरफ देखते हैं, ठीक है। हुआ क्या कि आपकी थ्री मॉड टेन की आपको थ्री आया, वैल्यू यहाँ आ गई। नेक्स्ट वैल्यू थर्टीन थी, थर्टीन मॉड टेन किया तो थ्री आई वैल्यू, तो थ्री की जगह के साथ आपको थर्टीन को भी एडजस्ट करना है, तो थर्टीन को एडजस्ट आप नहीं कर सकते क्योंकि पहले से वैल्यू है, ठीक है। तो ये कोलिजन कहलाता है। कोलिजन को ख़त्म करने के लिए, रिजॉल्व करने के लिए हमारे पास कुछ टेक्निक्स हैं। पहली टेक्निक है ओपन Hashing, जिसके अंदर आती है चेनिंग। दूसरी है क्लोज्ड Hashing, जिसके अंदर आती है ओपन एड्रेसिंग, और उसके अंदर आता है लीनियर प्रॉबिंग और क्वाड्रेटिक प्रॉबिंग, ठीक है। अ, हम इन मैं आपको इनको एग्जाम्पल के साथ समझाती हूँ। सबसे पहले आ गई चेनिंग, ठीक है। हमारी Hashing के अंदर कोलिजन आ रहा था, कोलिजन को रिजॉल्व करने के लिए हमने टेक्निक्स इस्तेमाल करनी है। उनमें टेक्निक्स में पहली टेक्निक है चेनिंग, ठीक है। फंक्शन वही है हमारा, ठीक है। एच ऑफ एट क्या होगा, Ten mod sorry eight mod ten, ठीक है। तो वैल्यू क्या आएगी? एट। तो आपका एट आ गया एट इंडेक्स के ऊपर, सॉरी एट इंडेक्स के ऊपर नहीं आएगा, एट इंडेक्स पे आप एक नोड क्रिएट करेंगे और उसके अंदर आप एट डाल देंगे, ठीक है। चेन जो है इसको हम चेन कहते हैं, और चेन क्या है? चेन एक सिंपल लिंक्ड लिस्ट है, ठीक है। चेनिंग का मतलब कि हम हर एक से चेन क्रिएट करेंगे, नोड क्रिएट करके साथ जोड़ देंगे, सही, और उसको हम चेन कहेंगे, और वो चेन क्या होगी? लिंक्ड लिस्ट होगी। जैसे थ्री है, एच ऑफ थ्री वो हो जाएगा थ्री मॉड टेन, थ्री हो जाएगा, तो हम यहाँ पे उसको एक नोड क्रिएट करेंगे और नोड के अंदर थ्री डाल देंगे, ठीक है। फिर थर्टीन आया, thirteen, H of thirteen, H of thirteen की थ्री, थर्टीन मॉड टेन क्या आएगा हमारा? थ्री, थ्री आ जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इसी जगह पर हम एक और चेन ऐड करके थर्टीन डाल देंगे, ठीक है। ये चीज़ समझ आ गई। ये इम्प्रूव्ड आपका Hashing हो जाएगी विद चेनिंग। चेनिंग किस लिए? कोलिजन को ख़त्म करने के लिए, कोलिजन को रिजॉल्व करने के लिए। हमारा फंक्शन सेम है, ठीक है, सिर्फ क्या है, कोलिजन को रिजॉल्व करने के लिए हमने चेन्स डाली हैं। चेन्स क्या हो गई, आपकी लिंक लिस्ट हो गई, आप नया नया नोड डालेंगे और साथ अटैच करते जाएंगे, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल अगर आपका ट्वेंटी थ्री है तो एच ऑफ ट्वेंटी थ्री क्या हो जाएगा, अगेन थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो आप क्या हो जाएंगे, आप इधर से एक और नोड बनाकर उसके अंदर आप ट्वेंटी थ्री ऐड कर देंगे, ठीक है। ये चेन इस तरह बढ़ती जाएगी। इस तरीके से टाइम तो कांस्टेंट ही रहेगा, लेकिन वो ऑर्डर ऑफ वन नहीं होगा, लेकिन फिर भी आपके लॉग ऑफ एन से बेहतर होगा, ठीक है। कांस्टेंट टाइम है तो constant time will be better than log of n, ठीक है। ये तो होगी एक टेक्निक कोलिजन को रिजॉल्व करने के लिए, ठीक है। यहाँ तक चीज़ समझ आ गई। अब जो दूसरी टेक्निक है कोलिजन को रिजॉल्व करने के लिए वो क्या है, वो दो हैं, लीनियर प्रोबिंग और क्वाड्रेटिक प्रोबिंग, ठीक है। लीनियर प्रोबिंग में क्या है, लीनियर प्रोबिंग के अंदर हम फंक्शन को थोड़ा चेंज करते हैं। H of x is equal to x, H of x plus f of i, ठीक है। आई क्या है, आई आपका f of i is equal to i, और आई क्या है, इंडेक्सेस हैं जीरो से वन टू थ्री वगैरह वगैरह, ठीक है। अब अगर हम एट को देखेंगे तो एच ऑफ एट क्या हो जाएगा, eight plus f of i क्या है, एफ ऑफ आई है आपका सबसे पहले ज़ीरो, ठीक है। आपने मॉड टेन लिया, अगेन ये आंसर आ गया एट, एट पे आप गए, खाली था, ठीक है, खाली था, आपने यहाँ पे एट डाल दिया। थ्री, थ्री के लिए ऐसे ही किया आपने, एच ऑफ थ्री ये हो जाएगा थ्री प्लस ज़ीरो, मॉड हो गया जी टेन, ये थ्री आ जाएगा, ये थ्री आपका थ्री पे सेव हो जाएगा। H of thirteen, H of thirteen में आप गए थ्री प्लस ज़ीरो टेन, ये आ जाएगा थ्री, ठीक है। आप थ्री पे गए, यहाँ पे तो वैल्यू थी, तो आप क्या करेंगे, आप नेक्स्ट पे जाएँगे, आप आप क्या करेंगे, आप इसको आप वन के साथ करेंगे, ठीक है। आई की जगह जीरो की जगह वन डालेंगे, थ्री प्लस वन और फिर मॉड करेंगे टेन के साथ, तो ये वैल्यू फोर आ जाएगी, तो आप थर्टीन फोर पे सेव कर देंगे, ठीक है। आप सिक्स पे, सिक्स किया आपने, सिक्स को सिक्स पे चला गया, ठीक है। फोर पे बारी आई, फोर आई, आपने क्या किया, H of four is equal to four plus zero mod ten, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, फोर वैल्यू आ जाएगी, फोर पे तो है, तो आप क्या करेंगे, आप आई इधर जीरो के बजाय वन लिखेंगे, ठीक है। Four plus one mod ten that will be five, और फाइव खाली है तो फोर इधर आ जाएगा, ठीक है। ये आ गया आपका लीनियर प्रॉबिंग, ठीक है। यहाँ भी कोलिजन कंट्रोल हो रहा है, लेकिन यहाँ क्या होता है, यहाँ क्लस्टर्स बन रहे हैं। देखिए थ्री थर्टीन, अगर थर्टीन की फोर की बजाय ट्वेंटी थ्री आता तो फोर ट्वेंटी थ्री इधर आ जाता, ठीक है। ये सारे के सारे यहाँ क्लस्टर्स बन रहे हैं। अब फोर की जगह पे थर्टीन आ गया है, तो थर्टीन जो है, let's suppose अगर आपने मॉड थ्री वाले चार पाँच इकट्ठे हैं तो वो चार पाँच इकट्ठे इधर आ जाएँगे, ठीक है, और ऊपर वाली जगह भी खाली है, नीचे वाली जगह। तो इस क्लस्टरिंग से बचने के लिए फिर नई टेक्निक आई जिसको कहते हैं क्वाड्रेटिक प्रॉबिंग, ठीक है। क्वाड्रेटिक प्रॉबिंग में क्या है, क्वाड्रेटिक प्रॉबिंग में जो फंक्शन है उसके अंदर ऊपर क्या था, F of I is equal to I, यहाँ पे क्या है, F of I is equal to I square, ठीक है। यहाँ पे चले एट थर्टीन, एट चेक कर लिया हमने, थ्री भी कर लिया। अब थर्टीन पे आए तो क्या किया, H of thirteen is equal to thirteen, sorry not H of not thirteen, ये क्या है, थ्री है, ठीक है, मॉड लिया हुआ हमने, ठीक है। Three plus F of I क्या किया, ज़ीरो और ज़ीरो का स्क्वायर हो गया, ठीक हो गया, मॉड टेन, ये हो जाएगा आपका थ्री। थ्री में ये जगह वहाँ पे खाली नहीं है तो हम क्या करेंगे, हम अगले पे जाएँगे, that will be three plus one का स्क्वायर, ठीक है, ये हो जाएगा आपका फोर, यहाँ पे आ गया आपका थर्टीन। अब हम ट्वेंटी थ्री पे चलते हैं, ठीक है, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री आ गया, ठीक है। ट्वेंटी थ्री में हम हमने ज़ीरो के साथ चेक किया तो थ्री आएगा तो थ्री जो है वो फिल है, वन के साथ चेक करेंगे फोर आएगा तो फोर भी फिल है, तो हम टू के साथ चेक करेंगे that will be three plus two का स्क्वायर और मॉड हो जाएगा जी टेन, और ये हो जाएगा three plus four mod ten that will be seven, ठीक है। तो सेवन पे आके आप ट्वेंटी थ्री को सेव करेंगे। अब देखिए थ्री थर्टीन और थोड़ी जगह छोड़ के फिर ट्वेंटी थ्री है, तो ये क्लस्टरिंग से बचने के लिए क्वाड्रेटिक प्रॉबिंग आती है, ठीक है। Hope you understand. Let's have a recap.
Hashing जो है, HashingTechnique वो सर्चिंग के लिए यूज़ होती है, ठीक है। और इसका बेसिक आइडिया क्या है कि हम जो कीज़ हैं, जो एलिमेंट्स हैं, उनको उनके इंडेक्सेस के साथ सेव करेंगे, ठीक है। हम इसको फंक्शंस के थ्रू इम्प्लीमेंट करते हैं। हमने फंक्शन पहले लगाया, जो फंक्शन नॉर्मल फंक्शन था वो था कि h of x is equal to x के मतलब उसको डायरेक्ट उसके इंडेक्स पे सेव कर दिया। यहाँ पे क्या प्रॉब्लम आता है कि अगर एक से ज़्यादा आपके एलिमेंट्स हों जिन जो एक ही उस पर आ रहे हों, तब आप क्या करेंगे, तो आपके दो तरीके के फंक्शन होते हैं, वन टू वन और मैनी टू वन। हम one to one function, one to one function हम इसको छोड़ के मैनी टू वन पे चले जाते हैं। और मैनी टू वन में हमने क्या किया कि हमने जो वैल्यू है एलिमेंट की उसके साथ मॉड ऑफ टेन लिया। तो एच ऑफ एक्स क्या होगा, एच ऑफ एक्स की वैल्यू ये है, ठीक है। जहाँ पे भी एच ऑफ एक्स है तो वहाँ पे हम उसकी वैल्यू ये लिखेंगे, ठीक है। इस टेक्निक के साथ क्या हुआ कि हमने इस टेक्निक के साथ क्या हुआ कि हमने सेव की वैल्यूज एट को मॉड लिया टेन से, एट को एट पे सेव किया, थ्री को थ्री पे। लेकिन इस इस सूरत में क्या हुआ कि कोलिजन आ गया, ठीक है। एक से ज़्यादा वैल्यूज जब आएंगी तब कोलिजन होगा, और कोलिजन को रिजॉल्व करने की टेक्निक्स जो हैं वो क्या हैं, वो हैं दो तरीके की टेक्निक्स होती हैं, एक क्लोज हैशिंग और एक ओपन हैशिंग है। ओपन हैशिंग के अंदर चेनिंग है और क्लोज के अंदर लीनियर एंड क्वाड्रेटिक प्रोबिंग है, ठीक है। और चेनिंग में क्या है, चेनिंग में ये है कि आप चेन क्रिएट करते हैं, लिंक लिस्ट क्रिएट करते जाते हैं साथ साथ हर जो नई आने वाली नोड के लिए, ठीक है। और लीनियर प्रोबिंग में क्या है कि आप फंक्शन को नया, मतलब एच ऑफ एक्स के साथ एक नया फंक्शन ऐड करते हैं, एफ ऑफ आई, ठीक है। एफ ऑफ आई क्या है, जीरो वन टू जो इंडेक्सेस है वो है, ठीक है। और इसमें क्या आता है, इसमें फिर क्लस्टरिंग का प्रॉब्लम आ जाता है, और क्लस्टरिंग के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्वाड्रेटिक प्रॉबिंग आई। क्वाड्रेटिक प्रॉबिंग में क्या है कि सिर्फ और सिर्फ चेंज क्या है, एफ ऑफ आई जो है वो ऊपर आई था, यहाँ पे आई स्क्वायर है, ठीक है। I hope you understand. If you have any problem, any question, you can ask me, ठीक है। Thank you.